Madhya Pradesh Congress screening committee के प्रमुख भंवर जितेंद्र हमारे साथ हैं। पसीने में आप सबका बायोडाटा ले रहे हैं, बहुत भीड़ है, कब तक कब तक तय हो जाएगा?
ये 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 दर्शा ये ये दर्शाता है कि कितनी ज़्यादा लोगों के अंदर उत्सुकता है, एनर्जी है। आज मध्य प्रदेश के अंदर और कांग्रेस पार्टी के सभी कार्यकर्ता चाहते हैं कि सत्ता परिवर्तन हो। हमारा जो स्क्रीनिंग का प्रोसेस है वो हमने ग्राउंड लेवल से, जो आम कार्यकर्ता से, ब्लॉक अध्यक्षों से, सबों से हमने बात करके सब इंफॉर्मेशन ली है। बिल्कुल पारदर्शिता के हिसाब से टिकट का वितरण होगा। हमारा प्रयास है कि हम जल्दी अगले कुछ दिनों के अंदर, हफ्ता या दस दिन के अंदर अंदर हम पहली सूची निकालने का प्रयास करेंगे।
बीजेपी लिस्ट ऑलरेडी ला चुकी है कुछ सीटों पर सर, कांग्रेस क्या प्रेशर में है जल्दी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की जो लिस्ट है वो लिस्ट सिर्फ इस तरह की बनी है जिसके अंदर उनने पैसे लेके टिकट बांटे हैं, इसीलिए ज़मीन पर वहाँ आपसी में जूत बज रहे हैं, वहाँ एक दूसरे के खिलाफ एफआईआर हो रही है, जुलूस निकल रहे हैं, पुतले फूंक रहे हैं केंद्र इनके नेतृत्व के, तो वो वैसी लिस्ट कांग्रेस जारी नहीं करती है।
कितनी सीटें जीतने का भरोसा है, क्योंकि आप पर सारा दारोमदार है, जैसी टिकटें आप फाइनल करेंगे उसी के हिसाब से सीटें रिफ्लेक्ट होगी।
देखिए, अभी हमारा जो एक तरह से 150, 156 की बात चल रही है, लेकिन जो माहौल बहुत तेजी से बदल रहा है, 200 तक भी आंकड़ा पहुंच सकता है, ये भी हो सकता है।
भंवर साहब, पहली लिस्ट, पहली लिस्ट कब तक, पहली लिस्ट कब तक?
10-15 दिन में देखेंगे इसको ना। अब ठीक है महाराज, आप नहीं करते।
तो भंवर जितेंद्र सिंह जो कि स्क्रीनिंग कमेटी मध्य प्रदेश के लिए जो बनाई गई है उसके प्रमुख हैं, वो अपने दफ्तर के बाहर खड़े होकर जो नेता और कार्यकर्ता मध्य प्रदेश के आए हुए हैं कांग्रेस के टिकट की उम्मीद में, उन सब का बायोडाटा ले रहे हैं, उन सबको मिलने की कोशिश कर रहे हैं और दावा है कि बिल्कुल जो ग्राउंड से फीडबैक है, जमीनी फीडबैक है, उसके आधार पर टिकट तय किए जाएंगे। कांग्रेस को उम्मीद है, बड़ी उम्मीद है कि जो एक एंटी इनकम्बेंसी बीजेपी के खिलाफ बीते कई सालों में प्रदेश में बनी है, उसका फायदा उसे इस बार मिलेगा। और जैसा आपने सुना भंवर जितेंद्र सिंह को, वो दावा कर रहे हैं डेढ़ सौ से ज्यादा सीटें जीतने का। बड़ी खबर यह है कि फिलहाल कांग्रेस की जो पहली सूची है उसके आने में समय लगेगा। भंवर जितेंद्र सिंह ने खुद कहा कि अभी करीब पंद्रह दिन का समय कांग्रेस की पहली सूची आने में लग सकता है। कैमरा पर्सन हेमंत के साथ जैनेन्द्र, ABP news, दिल्ली।